In the figure shown, a person wants to raise a block laying lying on the ground to a height h. In both cases, if time required is the same, then in which case he has to exert more force. Force पूछ रहे हैं किसमें लगेगा, ठीक है। तो जो पहला डायग्राम है तो साफ दिख रहा है कि टेंशन ही एमजी को बैलेंस कर रहा है। उसका जो अप्लाइड टेंशन है, अगर उसने टेंशन टी अप्लाई किया है टी, तो टी ही जो है वो यहाँ पहुंचेगा और टी ही एमजी के बराबर होगा। तो पहले केस में अगर टेंशन टी वन नाम रखें, टेंशन का नाम क्या रखते हैं, टी वन, तो फर्स्ट केस में जो टी वन है वही एम जी के बराबर है, यानी उसको वेट के बराबर ही फोर्स लगाना पड़ेगा। लेकिन दूसरे केस में अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर उसने टेंशन टी टू अप्लाई किया है तो इस पूरी रस्सी में टेंशन टी टू, टी टू, तो इस वाली रस्सी में, ये जो रस्सी नहीं, ये जो ब्लॉक से कनेक्टेड है वो डायरेक्ट वो वाली रस्सी नहीं है जो पर्सन ने लगाई, जो पर्सन खींच रहा है जिस रस्सी को, डायरेक्ट वो वाली रस्सी नहीं है, ठीक है। तो उस पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो उसमें टेंशन अगर यहाँ टी टू, टी टू है तो ये टू टी टू टेंशन हो जाएगा। तो यहाँ पे भी कितना लगेगा, टू टी टू, और टू टी टू एम जी को बैलेंस करेगा। तो दूसरे केस में टू टी टू जो है वो किसको बैलेंस कर रहा है, एम जी को बैलेंस कर रहा है। तो इस केस में जो टी टू आएगा वो एम जी बाई टू आएगा। तो पहले केस में पर्सन को उस बॉडी के वेट के बराबर ही टेंशन लगाना पड़ेगा, लेकिन जबकि दूसरे केस में उस पर्सन ने को उस बॉडी के वेट के आधा टेंशन लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो जो फोर्स दूसरे केस में सिर्फ आधा ही लगेगा, तो सेकंड केस में कम लगेगा और फर्स्ट केस में फोर्स ज़्यादा लगेगा। तो कह रहे हैं ज़्यादा किसमें लगेगा, तो आंसर क्या बनेगा, ए पार्ट। अगला वाला बहुत ही आसान है, टू के जी का मास है और एक्स की इक्वेशन दी गई है, डिस्प्लेसमेंट पोजीशन की इक्वेशन दी है, क्यू और पी की वैल्यू भी दी हुई है, आर की वैल्यू भी दी हुई है और फोर्स पूछ रहे हैं दो सेकेंड पे। तो एक्स की इक्वेशन लिखते हैं हम पी क्यू आर की वैल्यू डालने के बाद। पी है थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री टी, क्यू है आपका फोर, फोर टी स्क्वायर और आर है आपका फाइव, फाइव टी क्यूब। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वेलोसिटी आ जाएगी, तो कितनी आ जाएगी, three plus eight T plus fifteen T square. एक बार फिर डिफ्रेंशिएट करोगे तो एक्सेलरेशन आ जाएगा, तो ये आ जाएगा एट प्लस थर्टी टी। और दो सेकंड पे पूछ रहे हैं तो दो सेकंड पे ही एक्सेलरेशन निकालो फिर, at T is equal to two second, तो एक्सेलरेशन आपका सिक्सटी एट आ गया मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और एक्सेलरेशन को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, मास से, तो क्या मिलेगा आपको, फोर्स मिलेगा। फोर्स क्या मिलेगा, force, two into sixty eight, so your answer will be one thirty six newton. एकदम simple, like a piece of cake, कोई चबाने की जरूरत नहीं है।
A body with mass 5 kg is acted upon by a force of minus 3 i cap plus 4 j cap Newton. Initial velocity t is equal to zero पे इनिशियल वेलोसिटी आपको दी हुई है और पूछ रहे हैं कि टाइम बताओ at the time at which it will just have a velocity along y axis. Y axis के अलॉन्ग वेलोसिटी चाहिए, एक्स के अलॉन्ग नहीं चाहिए, यानी एक्स की वेलोसिटी जीरो, तो एक्स पे ही फोकस करेंगे, पूरा फोकस एक्स पर रहेगा हमारा। तो मास कितना है आपका 5 के जी। एक्स डायरेक्शन में फोर्स कितना है तो वो है माइनस थ्री आई कैप। तो फोर्स को मास से डिवाइड करके एक्स डायरेक्शन का एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं, तो minus three by five acceleration आ गया। और टाइम पूछ रहे हैं कितने टाइम में एक्स की वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। एक्स की इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, u x, that is six metre per second. और फाइनल वेलोसिटी क्या करनी है हमको, we x zero, और निकालना है टाइम, तो लगाएंगे अब first equation, v is equal to u plus a t. Final velocity zero, initial velocity six, acceleration minus three by five, और आपको क्या निकालना है, टाइम। तो टाइम आप यहां से निकाल लेना, आराम से आ जाएगा। टाइम आ जाएगा आपका six upon three by five, दस सेकेंड। दस सेकेंड में उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। A block of mass m is placed on a smooth inclined plane at an angle theta with the horizontal. सही है। The force exerted by the plane on the block smooth है तो तो प्लेन ने सिर्फ भाई नॉर्मल रिएक्शन ही लगाया होगा, और नॉर्मल रिएक्शन किसके बराबर लगता है, एम जी कॉस थीटा के बराबर, स्मूथ सरफेस है तो। तो डायग्राम भी अगर हम बनाएंगे तो इस तरह से बनेगा कुछ। ये इंक्लाइंड प्लेन है, इस पे ये ब्लॉक रखा हुआ है, ठीक, और ये फोर्सेस लग रहे होंगे। ये फोर्स क्या लगता है, एम जी साइन थीटा। ये फोर्स क्या लगता है, एम जी कॉस थीटा। और यहाँ से कौन बैलेंस करता है इसको, नॉर्मल रिएक्शन। फ्रिक्शन तो भाई है नहीं, तो ये फोर्स हो जाएगा m g cos theta, this one is m g sine theta, और ये क्या हुआ आपका नॉर्मल रिएक्शन। तो नॉर्मल रिएक्शन ही है force exerted by the plane on the block and it will balance m g cos theta. A block has been placed on an inclined plane. The slope angle theta of the plane is such that block slides down the plane at a constant speed. भाई कांस्टेंट स्पीड से स्लाइड कर रहा है, कांस्टेंट स्पीड से स्लाइड कर रहा है, इसका मतलब उस पर नेट फोर्स जीरो है। और नेट फोर्स में लगेगा कौन कौन, एक तो काइनेटिक फ्रिक्शन लग रहा होगा पीछे, नीचे लग रहा होगा एम जी साइन थीटा, और काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू होती है mu m g cos theta. और ये बैलेंस कर रहा होगा किसको, जस्ट बैलेंस कर रहा होगा एम जी साइन थीटा को। नेट फोर्स जीरो, तभी तो वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी बाबा।
तो एम जी से एम जी कैंसिल आउट, तो म्यू कितना आ जाएगा, टेन थीटा। और ध्यान करो यही एंगल ऑफ रिपोज भी होता है, एंगल ऑफ रिपोज पे जस्ट रेस्ट होता है। जस्ट रेस्ट का मतलब फोर्स जस्ट बैलेंस हो पा रहा है। तो कांस्टेंट स्पीड और रेस्ट एक ही बात है, फोर्स के टर्म्स में एक ही बात है भाई, कांस्टेंट स्पीड और रेस्ट। क्यों? कांस्टेंट स्पीड से चल रहा होगा तब भी एक्सेलरेशन जीरो फोर जीरो होगा, और रेस्ट में होगा तब भी एक्सेलरेशन जीरो फोर जीरो होगा, तो एक ही बात है ये दोनों, ठीक है। तो काइनेटिक फ्रिक्शन कितना बनेगा, टेन थीटा। 5000 केजी का रॉकेट है, वर्टिकल फायरिंग के लिए सेट किया गया है, एग्जॉस्ट गैसेस की स्पीड आपको दी गई है और इनिशियल अपवर्ड एक्सेलरेशन 20 का चाहिए आपको। तो कितना गैस, कितना अमाउंट ऑफ गैस इजेक्ट करेंगे हम पर सेकंड ताकि थ्रस्ट हमें मिल जाए, और जी की वैल्यू 10, ठीक। तो जब रॉकेट ऐसे फायर करने के लिए रखा गया है, वर्टिकल फायरिंग के लिए इस तरह से रखा गया है, तो एक तो ऊपर फोर्स लगेगा थ्रस्ट फोर्स, नीचे क्या लगेगा एम जी, और एक्सेलरेशन आपको ऊपर चाहिए। तो इसकी जो इक्वेशंस बनेंगी वो बनेगी thrust force minus M G is equal to M A. अब थ्रस्ट फोर्स की वैल्यू क्या होती है? तो थ्रस्ट फोर्स होता है V R into D M by D T. ये we are जो है वो रिलेटिव वेलोसिटी है एग्जॉस्ट गैसेस की विद रिस्पेक्ट टू रॉकेट, और D M by D T per second कितनी गैसेज हम इजेक्ट कर रहे हैं, कितना फ्यूल बर्न कर रहे हैं, कितनी गैसेज इजेक्ट कर रहे हैं। और इस एम जी वाले टर्म को इधर लेके आए तो ये M times G plus A हो जाएगा। चलो सारी वैल्यू डाल देते हैं। वी आर कितना है आपका 800, या हमें तो D M by D T निकालना है तो वी आर को भी नीचे ले आते हैं, डिवाइड में आ जाएगा। तो मास कितना है 5000 के जी उस मोमेंट पे, जी की वैल्यू 10, एक्सेलरेशन 20, तो ये हो जाएगा 30, और रिलेटिव वेलोसिटी जो है एग्जॉस्ट गैसेस की वो 800 है। तो ये एक दो एक दो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा 1500 अपॉन 8। अब आप डिवाइड कर लेना आराम से, 150 से तो ज़्यादा ही होगा, लेकिन डिवाइड ध्यान से करना, इसमें 185 भी है और 187 भी है, इन दोनों में से कोई आंसर बनेगा, या तो 185 होगा, 187 काफ़ी क्लोज आंसर है, ठीक है। तो आप डिवाइड करके आराम से आंसर मैच करा लेना। Two blocks are in contact on a frictionless table. One has a mass m and another has a mass 2m. The force F is applied on 2m as shown in a figure. Now the same force is applied on the right of m. एक बार हम 2m पे लगा रहे हैं और एक बार वही फोर्स हम m पे लगा रहे हैं इस साइड से। दोनों केसेस में जो कॉन्टैक्ट फोर्स है उनका रेशियो पूछ रहे हैं, तो पहले यहाँ पे कॉन्टैक्ट फोर्स निकाल लेते हैं, एन वन नाम रख के, एन वन एन वन। तो तरीका ये है कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक्सेलरेशन निकालते हैं पूरा सिस्टम मान के। तो जब आप पूरे सिस्टम की बात करोगे तो नेट एक्सटर्नल फोर्स एफ है और पूरे सिस्टम का मास थ्री एम है और एक्सेलरेशन ए, तो ए एक्सेलरेशन आ गया F by three M. Clear? Okay. अब हम सिर्फ एम वाले ब्लॉक की बात करेंगे।
M वाले ब्लॉक पे अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे, सिर्फ एक्सटर्नल फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में N1 है और वो M के मास को A का एक्सेलरेशन प्रोवाइड करेगा। तो ये बन जाएगा m into F by three M. M से M कट के F by three आ गया। तो पहले केस में जो कॉन्टैक्ट फोर्स है, नॉर्मल रिएक्शन है दोनों ब्लॉक के बीच में, that is F by three. Now we will move in the second situation. The second situation says that the force is applied on a smaller block like this. Now we have to calculate the normal reaction. So let's say the normal reaction is N2. The process is same. What we do, first we calculate the acceleration by taking whole system and the acceleration will be same. If we consider the complete system, total external force is F, total mass is 3m and the acceleration is A. So what is the value of A? A is F by 3m. Now take, consider the block 2m. Okay. On the block 2m, net external force is only N2 in the horizontal direction and force is equal to mass into acceleration. Mass is 2m and acceleration is same, F by 3m. So in this case, the contact force is 2F by 3. In first case, the contact force is F by 3 and in the second case, contact force is 2F by 3. So what we have to do, we will take the ratio of both the forces. So the ratio is 1 is to 2. So your answer will be B part. Clear? सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, एक्सेलरेशन निकाल रहे हैं, फिर कॉन्टैक्ट फोर्स। जब फोर्स इधर से लगा रहे हैं तो कॉन्टैक्ट फोर्स निकालने का आसान तरीका M वाले ब्लॉक पर फ्री बॉडी डायग्राम बनाना होगा, और जब हम फोर्स राइट हैंड साइड से लगाएँगे तो कॉन्टैक्ट फोर्स निकालने का सबसे बढ़िया मेथड 2m वाले पे फ्री बॉडी डायग्राम बनाना होगा। ठीक, तो एक केस में एफ बाई थ्री आया, एक केस में टू एफ बाई थ्री आया, ratio one is to two हो गया। अब ये जो ब्लॉक ऊपर ब्लॉक वाले क्वेश्चन हैं वो थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, तो उनको बहुत ध्यान से समझना होता है। A 4 kg block is placed on the top of a 8 kg block which rests on a smooth table. Ground smooth है भाई, ठीक। A just slips on B when a force of 12 Newton is applied on A. अलग से बनाएँगे डायग्राम। ये है आपका ब्लॉक B और ये है ब्लॉक A।
और कह रहे हैं कि ए जस्ट स्लिप करना शुरू करता है अगर हम बी पे 12 न्यूटन का फोर्स लगाएँ। तो समझने वाली बात यह है, ये आपने 12 न्यूटन का फोर्स लगाया, जस्ट स्लिप होना शुरू हो गया, तो इनके बीच में इस मोमेंट पे फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू लग रही होगी। ठीक है, फ्रिक्शन की कौन सी वैल्यू लग रही होगी? मैक्सिमम, एफ मैक्स लग रहा होगा, इस पे भी एफ मैक्स लग रहा होगा। कितना लग रहा होगा वो हम तुरंत निकाल देते हैं। ये फोर के जी है और ये कितना है आपका एट के जी है। ठीक, तो जस्ट स्लिप करना शुरू होने वाला है, तो पहले हम पूरे सिस्टम की बात करेंगे। ठीक है, सिस्टम में नेट एक्सटर्नल फोर्स 12 न्यूटन है, टोटल मास 12 के जी है, एक्सेलरेशन ए है, तो एक्सेलरेशन आ गया 1। उसके बाद हम बात फोर के जी करेंगे, तो फोर के जी पे जो फोर्स लग रहा है वो सिर्फ फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है, और वही फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू फोर के जी को 1 का एक्सेलरेशन प्रोवाइड कर रही है, तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू 4 न्यूटन आ गई। ठीक है, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या आ गई आपकी 4 न्यूटन। ठीक है, यहाँ से अब अगर आपको म्यू निकालने का मन हो तो म्यू एम जी करके म्यू भी निकाला जा सकता है, लेकिन जरूरत नहीं है, फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू हमको मिल गई, हमें शायद इसी की जरूरत होगी। ठीक, अब क्या कह रहे हैं, अब कह रहे हैं then the maximum horizontal force F applied on B. ओ गड़बड़ हो गया, जो पहला डायग्राम था वो ये नहीं है जो मैंने बना लिया, पहले मैं ए पे फोर्स लगाया है, ये तो दूसरा का डायग्राम है। ओहो, फिर से करना पड़ेगा, back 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 back, देखते हैं कितना बैक हो पाता है। Thank you, हो गया बैक। ठीक, तो पहले फोर्स ए पे लगाया है, मैंने तो डायग्राम देख के बना दिया बस। ठीक है, पहला फोर्स जो लगाया है वो ए पे लगाया है, ये है 12 न्यूटन, और जस्ट स्लिप होना शुरू करता है, तो फ्रिक्शन कैसे लगेगा, तो इस पे फ्रिक्शन लगेगा भाई पीछे एफ मैक्स, और इस पे फ्रिक्शन क्या लगेगा आगे एफ मैक्स। ठीक, 12 न्यूटन तक दोनों साथ साथ चल रहे थे, ग्राउंड तो स्मूथ है भाई। ठीक है, 12 के बाद ऊपर वाला स्लिप होना शुरू हो रहा है, जस्ट स्लिप हो रहा है। ठीक है, तो फिर से वही काम, पहले क्या मानेंगे पूरा सिस्टम, तो नेट एक्सेलरेशन निकालने के लिए टोटल फोर्स है 12 न्यूटन, टोटल मास 12 केजी है, तो ये 1 आ जाएगा। अब हम नीचे वाले ब्लॉक की इक्वेशन बनाएँगे, एट के बी वाले ब्लॉक की इक्वेशन बनाएँगे, बी वाले ब्लॉक जो नीचे वाला ब्लॉक है उसकी इक्वेशन बनाएँगे। तो उस पर जो फोर्स लग रहा है वो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू ही है, और वही उसको एसलेट करा रहा है, तो एट के जी का वो ब्लॉक है और एसलेशन 1 का प्रोवाइड कर रहा है, तो 8 न्यूटन का फोर्स लगेगा उस पर। क्लियर? तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू आपको पता लगी, आगे क्वेश्चन में हमें जरूरत पड़ेगी। अब हम पलटेंगे कहानी, ठीक, तो डायग्राम फिर से बनाएँगे, या इस डायग्राम से काम चला लेते हैं, ये, ये वाला डायग्राम जो है, ये वाला डायग्राम से काम चला लेते हैं। तो इस पर फ्रिक्शन कहाँ लग रहा होगा, बी पे फ्रिक्शन कहाँ लग रहा होगा, पीछे, और मैक्सिमम पूछ रहे हैं, हॉरिजॉन्टल की मैक्सिमम वैल्यू बताओ ताकि जस्ट साथ साथ चल पाए, जस्ट साथ साथ चल पाए। तो फ्रिक्शन भी अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे लगा के साथ साथ चलवा रहा होगा इनको, और इस पर मैक्सिमम फ्रिक्शन कहाँ लगेगा, आगे। तो अब हम पहले एक ही इक्वेशन बनाएँगे, ठीक है। किसकी इक्वेशन बनाएँगे, ए वाले ब्लॉक की। ए वाले वाली इक्वेशन बनाने का फायदा यह है कि फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू हमें पता है, वही उसका एक्सटर्नल फोर्स है आठ न्यूटन, और मास भी हमें पता है उसका कितना है, फोर के जी, तो हमें नया एक्सेलरेशन पता लग जाएगा ए डैश। तो ए डैश आपका पता लग गया आपका two metre per second square. अब हम पूरे सिस्टम की इक्वेशन बना लेते हैं। तो पूरे सिस्टम पे नेट एक्सटर्नल फोर्स तो एफ है, कैपिटल एफ जो उन्होंने लगा रखा है, जिसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है, एफ मैक्स जिसको मैंने कह दिया, maximum value of F find करनी है, इज इक्वल टू पूरे सिस्टम का मास कितना है तो वो है ट्वेल्व के जी, और एक्सेलरेशन कितना आ रहा है टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर का, तो मैक्सिमम फोर्स आपका ट्वेंटी फोर न्यूटन हो गया। So your answer will be B part. Find the value of friction forces between the blocks A and B and between B and ground. A और बी के बीच में फोर्स पूछा है और बी और ग्राउंड के बीच में फोर्स पूछा गया है, ठीक। और, और एक्सटर्नल फोर्स कितना लगा है, एट्टी न्यूटन, ये पॉइंट वन है, ये पॉइंट सिक्स है। तो सबसे पहले इनकी मैक्सिमम वैल्यू निकाल लेते हैं कितनी आएगी, ठीक है। तो ए पे जो ऊपर वाले पे जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी, एफ वन नाम रख देते हैं उसका, उसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी म्यू एम जी, एम कितना है फाइव और जी की वैल्यू कितनी है टेन, तो ये पाँच न्यूटन हो गया, ऊपर वाला तो पाँच न्यूटन होगा, ठीक। अच्छा नीचे वाले पे अगर निकालें इसका नाम एफ टू रख देते हैं, तो म्यू कितना है पॉइंट सिक्स और एम, एम कितना है, टोटल वेट कितना है, टोटल एम जी कितना है, तो वो ट्वेंटी इंटू टेन है, तो ये एक सौ बीस न्यूटन हो गया। सबसे पहले मैक्सिमम वैल्यू निकाल ली, ये लगेगी नहीं लगेगी वो, वो अभी डिसाइड नहीं किया है, अभी सिर्फ मैक्सिमम वैल्यू लिखी है हमने कि भाई इतनी मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है। अब लगेगा नहीं लगेगा वो तो आप देखते हैं। तो अप्लाइड फोर्स कितना है, जरा देखो ध्यान से डायग्राम में, अप्लाइड फोर्स अस्सी न्यूटन है, एट्टी न्यूटन, और ग्राउंड से लग रहा है एक सौ बीस न्यूटन मैक्सिमम, इसका मतलब ग्राउंड पे तो भाई ये चलेगा नहीं। जब ग्राउंड पे चलेगा नहीं तो ऊपर वाले पे तो फ्रिक्शन लगेगा ही नहीं, क्योंकि ऊपर तो चलने की कोई टेंडेंसी नहीं बनी। जब नीचे वाले ने हिलने से मना कर दिया तो ऊपर वाला तो आराम से बैठा रहेगा, कोई टेंडेंसी नहीं है। तो ऊपर वाले ले, ऊपर वाले ब्लॉक पे फ्रिक्शन जीरो लगेगा और नीचे वाले पे एक सौ बीस लग सकता है, लेकिन लगेगा उतना जितना रिक्वायरमेंट होगा, और रिक्वायरमेंट अस्सी न्यूटन की है। तो नीचे वाली सरफेस पे, ग्राउंड वाली सरफेस पे अस्सी न्यूटन लगेगा ब्लॉक पे पीछे की तरफ, अस्सी न्यूटन फ्रिक्शन। और ऊपर वाली सरफेस पे कोई टेंडेंसी नहीं है तो फ्रिक्शन क्या रहेगा, zero. So your answer will be zero and eighty newton, D part.
A block of mass 5 kg is kept on a horizontal floor having coefficient of friction 0.09. The two mutually perpendicular horizontal forces, दोनों हॉरिजॉन्टल हैं, तीन और चार न्यूटन। जब तीन और चार न्यूटन दोनों ही हॉरिजॉन्टल हैं तो आप ऐसे कहो सीधे सीधे रिजल्टेंट भैया पाँच न्यूटन का हॉरिजॉन्टल फोर्स लगेगा। और एक्सेलरेशन पूछ रहे हैं तो सीधी सीधी बात ऐसे बना लेते हैं कि एक ब्लॉक है ग्राउंड पर रखा हुआ है इस तरह से, नेट हॉरिजॉन्टल फोर्स पाँच न्यूटन है। चलेगा कि नहीं चलेगा तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू पहले निकाल के साइड में रख लेते हैं ताकि पता लग जाए भाई खींच भी पाएगा कि नहीं खींच पाएगा। तो वो होती है mu into N, N M G के बराबर होगा। म्यू है point zero nine, point nine नहीं, point zero nine, normal reaction M G. तो ये तो भाई बहुत कम आ रहा है, फोर पॉइंट फाइव आ रहा है ये, है ना? चेक करना ध्यान से, फोर पॉइंट फाइव आ रहा है क्या कि पॉइंट फोर फाइव आ रहा है? पॉइंट फोर फाइव तो नहीं आ रहा, फोर पॉइंट फाइव आ रहा है, फोर पॉइंट फाइव न्यूटन आ रहा है, तो चल जाएगा भाई, चल जाएगा। तो एक्सेलरेशन कितना है वही निकालना है। तो अप्लाइड फोर्स पाँच न्यूटन है और फ्रिक्शन फोर पॉइंट फाइव है, इज इक्वल टू मास कितना दिया है फाइव के जी इंटू एक्सेलरेशन ए। तो एक्सेलरेशन ये पॉइंट फाइव हो जाएगा upon five is equal to acceleration A, तो ए आपका आ गया point one. So your answer will be B part. अगले वाले क्वेश्चन में एक स्ट्रिंग मिसिंग है, स्ट्रिंग बना लेते हैं भाई। तो एक धागा यहाँ से गायब ही कर दिया इन्होंने, ये इस तरह से होगा, ए पे कनेक्टेड होगा ये, ठीक। अब ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ ये। तो क्या कह रहे हैं, पढ़ते हैं क्वेश्चन। इसमें कह रहे हैं दो मासेज हैं ए और बी, ए का मास है दस के जी, बी का है पाँच के जी। तो ए पे ए को लिख लेते हैं, ये है दस के जी, ये है पाँच के जी, पाँच। Connected with a string passing over a frictionless fixed pulley fixed at the corner of the table as shown in the figure. The coefficient of friction A and A और टेबल के बीच में फ्रिक्शन कोफिशिएंट दिया गया है पॉइंट टू, और पूछ रहे हैं आपसे कि मिनिमम मास सी हम ए के ऊपर कितना रखें ताकि वो चलने ना दे। अच्छा, चलने के लिए तो भाई ये है कि बी कितनी ताकत से खींच रहा है, बी अपने वेट से खींच रहा है, पचास न्यूटन से खींच रहा है। तो पचास न्यूटन जब फ्रिक्शन फोर्स हो जाएगा, जब फ्रिक्शन फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू पचास न्यूटन हो जाएगी तभी रुक पाएगा, उससे पहले नहीं रुकेगा। पचास न्यूटन तो चाहिए ही चाहिए भाई, इतना चाहिए आपको। तो बस बना लेते हैं क्वेश्चन। फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, म्यू इंटू एन, और ये आपको पचास न्यूटन चाहिए। म्यू कितना है, जीरो पॉइंट टू। नॉर्मल रिएक्शन दोनों का वेट होगा, ए का वेट प्लस सी का वेट, ठीक है। तो ए का वेट होगा टेन जी प्लस सी का वेट होगा एम जी, एम नाम रख दिया, सी का मास एम कर दिया, इज इक्वल टू फिफ्टी।
तो इसको अंदर मल्टीप्लाई करें तो ये तो हो जाएगा twenty plus ten m is equal to fifty. तो एम जो यहाँ से टेन एम थर्टी पता लग रहा है, इसका मतलब मास जो है वो थ्री के जी। कुछ गड़बड़ कर दी क्या ये बाबा, कुछ गड़बड़ कर दी। यहाँ से तो मुझे थ्री के जी समझ में आ रहा है, एक बार चेक नहीं, कुछ तो गड़बड़ कर दी हमने। हाँ, पॉइंट टू से इसमें नहीं मल्टीप्लाई किया। ओहो ओहो ओहो, back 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 back. ये हो जाएगा twenty plus two m is equal to fifty. तो टू एम आपका थर्टी, तो एम फिफ्टीन के जी आ गया। पंद्रह के जी मास और रखना पड़ेगा, तब इतना ज़्यादा वेट बढ़ेगा, तब इतना ज़्यादा नॉर्मल रिएक्शन बढ़ेगा, तब इतना ज़्यादा फ्रिक्शन बढ़ेगा कि वो बी के वेट को बैलेंस कर पाएगा, रोक पाएगा।